Hello students, welcome to the dchemistryclasses. Video के इस पार्ट में हम रिवर्सिबल रिएक्शंस डिस्कस करेंगे, ठीक है, और आपका Law of Mass Action जो कि इक्विलिब्रियम चैप्टर में है उसको भी डिस्कस करेंगे। तो एक एक करके हम सारी चीज़ें डिस्कस करने वाले हैं। सबसे पहले हम ये जानेंगे कि जो आपका इक्विलिब्रियम चैप्टर है उसमें हमने जो प्रीवियस वीडियो में आपको बोला था कि पूरा चैप्टर आपका रिवर्सिबल रिएक्शंस पर ही है, ठीक है। तो जो आपका रिवर्सिबल रिएक्शन है उसमें उसके टाइप्स क्या हैं, ठीक है, उनको हम कैसे जानेंगे, तो वो अभी हम डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पे देख रहे हैं आप टाइप ऑफ रिवर्सिबल रिएक्शंस जो हैं आपके वो दो होते हैं, होमोजीनियस एंड हेट्रोजीनियस। अब यहाँ पर जो टाइप ऑफ रिवर्सिबल रिएक्शंस है ये आपका टाइप ऑफ फेज पर डिपेंड करता है कि जो आपका केमिकल रिएक्शन है उसमें जो भी स्पीसीज इन्वॉल्व हैं वो आपकी किस फेज में है, सॉलिड फेज में है, लिक्विड फेज में है या फिर आपके गैस फेज में है। तो जैसे यहाँ पे पहला हमने मेंशन किया है होमोजीनियस रिएक्शंस, ठीक है, रिवर्सिबल रिएक्शंस पर ही बेस्ड है पूरा इक्विलिब्रियम चैप्टर। और रिवर्सिबल रिएक्शंस आपकी दो टाइप की होती हैं, होमोजीनियस एंड हेट्रोजीनियस। तो होमोजीनियस जो आपके रिएक्शंस हैं उनमें केवल एक ही टाइप का फेज होता है। कहने का मतलब है जो भी आपका केमिकल रिएक्शन है उसमें रिएक्टेंट एंड प्रोडक्ट्स आपके सेम फेज में होते हैं। मेरा कहने का मतलब है एक ही स्टेट ऑफ मैटर में होते हैं, ठीक है। सॉलिड है मतलब सारे आपके या तो सॉलिड में होंगे या फिर लिक्विड में होंगे या फिर सारे गैस में होंगे। तो यहाँ पर मेंशन किया है हमने reversible reaction in which only one phase is present are called homogeneous reactions, ठीक है। फेज का मतलब है स्टेट ऑफ मैटर से। अब यहाँ पर देखिए जैसे एग्जांपल्स हमने मेंशन किए हैं। पहला एग्जांपल है H two plus I two gives two H I. Hydrogen और आयोडीन आपकी रिएक्शन करके हाइड्रोजन आयोडाइड फॉर्म करते हैं। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं स्टेट ऑफ मैटर मेंशन किया है, हाइड्रोजन के लिए गैस है, ठीक है, आयोडीन भी यहाँ पर गैस स्टेट में है और एच आई भी आपका गैसियस स्टेट में है। तो तीनों जब आपके सेम फेज में है, यहाँ पर तीनों हैं आपके, ये जो आपके रिएक्टेंट हैं प्रोडक्ट हैं, तीनों आपके गैस फेज में हैं यानी सेम फेज में हैं, इसलिए इसको हम होमोजीनियस रिएक्शन बोलेंगे। और नीचे जितने भी एग्जाम्पल हमने मेंशन किए हैं इसमें देख सकते हैं, जैसे ये आपका है सेकंड, इसमें भी रिएक्टेंट्स एंड प्रोडक्ट आपके गैस फेज में है। यहाँ पर जो स्मॉल जी सबस्क्रिप्ट में हमने मेंशन किया है ये आपका स्टेट ऑफ मैटर होता है, ठीक है, इसको आपने नाइन्थ में ही पढ़ा होगा। तो यहाँ पर जो भी आपके रिएक्शन है ये भी आपका देख सकते हैं, यहाँ पर सारे रिएक्टेंट एंड प्रोडक्ट्स आपके गैस फेज में हैं, यहाँ पर रिएक्टेंट्स एंड प्रोडक्ट आपके लिक्विड फेज में हैं। तो कहने का मतलब है सारे आपके रिएक्टेंट प्रोडक्ट जब सेम फेज में होते हैं तो उस रिवर्सिबल रिएक्शन को होमोजीनियस रिवर्सिबल रिएक्शन बोलते हैं, ठीक है। अब बात आती है दूसरा क्या है, यहाँ पर सेकेंड है हेट्रोजीनियस रिएक्शन। हेट्रो का मतलब होता है डिफरेंट, होमो का मतलब होता है सेम। हेट्रोजीनियस रिएक्शंस वो आपके होंगे जिनमें रिएक्टेंट्स या प्रोडक्ट्स में से कोई एक different state of matter में हो, डिफरेंट फेज में हो, सारे आपके सेम फेज में नहीं होने चाहिए। तो जैसे यहाँ पर एक, एक हमने कुछ एग्जांपल्स आपको मेंशन की हैं, calcium carbonate gives calcium oxide and calcium sorry carbon dioxide. तो यहाँ पर ये जो आपका रिएक्शन है इसमें देख सकते हैं कैल्शियम ऑक्साइड आपका सॉलिड फॉर्म में है, CO2 आपका गैस फॉर्म में है, और उधर कैल्शियम कार्बोनेट लिखा हुआ है CaCO3, ये भी आपका सॉलिड फॉर्म में है। तो यहाँ पर आपको दिख रहा है कि स्टेट ऑफ मैटर्स आपके जो रिएक्टेंट्स एंड प्रोडक्ट के हैं वो डिफरेंट हैं, डिफरेंट हैं तो इसलिए इसको हम हेट्रोजीनियस रिएक्शन बोलेंगे। और नीचे जो एग्जांपल दिया है उसमें भी देख सकते हैं Fe आपका सॉलिड स्टेट में है, वाटर आपका लिक्विड स्टेट में है, ठीक है, आयरन ऑक्साइड आपका सॉलिड स्टेट में है और हाइड्रोजन आपका गैस स्टेट में है। तो ये तीनों आपके देख सकते हैं कि जो भी आपके चारों दिए हुए हैं ये सेम स्टेट ऑफ मैटर में नहीं है इसलिए, या सेम फेज में नहीं है, इसलिए इसको हम हेट्रोजीनियस रिवर्सिबल रिएक्शन बोलेंगे। तो अगर इसको नोट करना चाहते हैं तो नोट कर सकते हैं। और अभी हम डिस्कस करेंगे Law of Mass Action, जो कि आपका काफ़ी इंपॉर्टेंट है इक्विलिब्रियम चैप्टर के लिए। नेक्स्ट आपका है Law of Mass Action, ठीक है। तो मास एक्शन में हम ये जानेंगे कि रेट ऑफ रिएक्शन कैसे रिएक्टेंट्स की मोलर कंसंट्रेशन के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है, ठीक है। तो ये जो Law of Mass Action है ये आपको केमिकल काइनेटिक्स में काफ़ी हेल्प करता है, और इससे हम ये भी निकालते हैं जो आपका इक्विलिब्रियम चैप्टर है इसमें जो इक्विलिब्रियम कांस्टेंट है उसको, उसका जो फॉर्मूला है वो भी हम Law of Mass Action के बेसिस पर ही कैलकुलेट करते हैं। तो देखिए इसमें होता क्या है, जो रेट ऑफ रिएक्शन है वो आपका रिएक्टेंट्स की एक्टिव मासेस के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है, और उसमें जो स्टोकियोमेट्रिक कोफिशिएंट्स हैं वो एज पावर यूज किए जाते हैं। तो ये आपका Law of Mass Action है। और इसमें जो Active Mass होता है उसको भी हम जान लेते हैं। देखिए Active Mass जो होता है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है मोलर कंसंट्रेशन ऑफ सब्सटेंसेस। तो जो आपके कंसंट्रेशंस हैं वो कौन-कौन से हो सकते हैं ये भी आपको ध्यान रखना जरूरी है। मैंने यहाँ मेंशन किया है active masses of substances directly proportional to the concentration like molarity, molality and mole fraction. तो जो आपका कंसंट्रेशन टर्म है वो तीन आपका मतलब थ्री टाइप्स ऑफ कंसंट्रेशन हो सकता है। एक आपका मोलैरिटी हो सकता है, दूसरा आपका मोलैलिटी के टर्म्स में भी हो सकता है, और तीसरा आपका मोल फ्रैक्शन के टर्म्स में भी हो सकता है। तो ये तीनों आपको मल्टीपल चॉइस के लिए भी लर्न रखने हैं। और ऐसे भी Law of Mass Action में अगर कहीं आप केवल इतना ही लर्न रखते हैं कि मोलैरिटी होता है तो फिर I think आप थोड़ा सा शॉर्ट नॉलेज रख रहे हैं। तो कंप्लीट नॉलेज के लिए प्लीज़ तीनों को ध्यान रखें। कंसंट्रेशन में आपका मोलैरिटी भी हो सकता है, मोलैलिटी भी हो सकता है एंड मोल फ्रैक्शन भी हो सकता है। तो ये तीनों चीज़ें आपकी Active Mass के सीधे रिलेशन में होती हैं। तो यहाँ जो Active Mass है अगर इसको हम ए लिख लें, ठीक है, देखिएगा यहाँ पर अगर Active Mass को हम लिखना चाहें तो ऐसे लिख सकते हैं, activemass, ठीक है, इसको हम स्मॉल ए से दिखा रहे हैं, is equal to molar concentration है तो उसका मतलब क्या होगा, नंबर ऑफ मोल्स, जो ओरली जो, अ, मोस्टली आपके जो न्यूमेरिकल्स हैं एक्टिव मासेस पर वो भी आपके मोलैरिटी बेस्ड हैं, तो हम पहले मोलैरिटी को ही यहाँ पर मेंशन कर लेते हैं। Number of moles of substance, ठीक है, रिएक्टेंट में जो भी आपका है of substance upon volume in litre, हमेशा ध्यान रखिएगा वॉल्यूम इन लीटर। तो ये मोल पर लीटर जो होता है ये activemass का यूनिट होता है और इसका ये फॉर्मूला है। अब देखिए जो आपका मोलैरिटी, मोलैलिटी और मोल फ्रैक्शन है, इन तीनों को अगर हम मेंशन करना चाहें activemass के टर्म्स में तो ऐसे हम लिख सकते हैं, activemass is directly proportional to the molality, ठीक है, मोलैरिटी, चलिए पहले मोलैरिटी को मेंशन कर देते हैं, ठीक है, मोलैरिटी है, मोलैरिटी देखिए प्रोपोर्शनल साइन अगर आपको हटाना है यहाँ से तो यहाँ पर चाहें तो हम कोई एक कोफिशिएंट मल्टीप्लाई कर सकते हैं। तो अगर हम इसको इक्वलिटी में चेंज करें तो यहाँ लिखा जा सकता है A is equal to F into molarity को चाहें तो कैपिटल एम लिख सकते हैं या ऐसे ही लिख लीजिए मोलैरिटी, ठीक है, ये हो गया। तो एक तो रिलेशन ये आपका बन गया, एक तो ये फॉर्मूला आपका हो गया, ठीक है, मोलैरिटी के टर्म्स में activemass का। यहाँ पर एफ जो है वो आपका क्या है, एक्टिविटी कोफिशिएंट है, अभी हम सबको स-, लास्ट में लिख देंगे। ऐसे ही मोलैरिटी और मोल फ्रैक्शन के टर्म्स में भी हो सकता है। तो अगर हम इसको लिखना चाहें तो ऐसे भी लिख सकते हैं, ए इज इक्वल टू, इसको हम इस बार ऐसे लिखे दे रहे हैं, मोलैलिटी, ठीक है, दूसरा फॉर्मूला आपका activemass and molar concentration या फिर कंसंट्रेशन ऑफ सब्सटेंस में ये होगा। तीसरा आपका क्या हो सकता है, A is equal to R into mole fraction, क्योंकि मोल फ्रैक्शन भी आपका कंसंट्रेशन में कंसीडर किया जाता है। तो मोल फ्रैक्शन के टर्म्स में और activemass का जो फॉर्मूला है वो ये बनेगा। अब यहाँ पर देखिए एफ वाई और, अ, एफ गामा आर ये जो भी लिखा हुआ है यहाँ पर, इसको अगर हम यहाँ पर मेंशन करना चाहें तो सारे के सारे आपके एक्टिविटी कोफिशिएंट हैं, ठीक है। मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ F comma R are activity coefficients, activity कोफिशिएंट, ठीक है। तो ये जो एक्टिविटी कोफिशिएंट है इनका मतलब कुछ नहीं, ये एज कांस्टेंट यूज किए जाते हैं, ठीक है। और जो आपके सॉल्यूशंस बहुत ज़्यादा डाइल्यूट होते हैं, डाइल्यूट सॉल्यूशंस के लिए ये Active Mass जो है वो सीधे इनके इक्वल आता है। तो यहाँ पर ये ऐसा होता क्यों है ये भी जान लीजिए, मैं यहाँ पे मेंशन किए दे रहा हूँ फॉर डाइल्यूट सोल्यूशन, क्योंकि डाइल्यूट सोल्यूशन के लिए ये जो ये जो आपके एक्टिविटी कोफिशिएंट हैं वो क्या आते हैं, ये सब इक्वल हो जाते हैं वन के। तो यहाँ पर for dilute solution F is equal to gamma is equal to R is equal to one, ये सारे के सारे वन हो जाते हैं। तो इस केस में जो Active Mass है वो सीधे मोलैरिटी के, मोलैलिटी के एंड मोल फ्रैक्शन के इक्वल हो जाता है। तो ये मल्टीपल चॉइस के लिए छोटा सा कॉन्सेप्ट है, अगर कहीं आपसे पूछ लिया जाए तो इस चीज़ को आप ध्यान रखिएगा। डाइल्यूट सॉल्यूशंस के लिए ये जो आपका Active Mass है वो सीधा इसके इक्वल आ जाता है, क्योंकि ये जो आपके एक्टिविटी कोफिशिएंट्स हैं ये सारे के सारे यूनिट हो जाते हैं, यानी कि इक्वल टू वन हो जाते हैं। तो ये कुछ चीज़ें आप ध्यान रखिएगा। आप देखिए जो Law of Mass Action है किसी भी केमिकल रिएक्शन पर उसको हम अप्लाई कैसे करें, तो एक यहाँ पर हम केमिकल रिएक्शन कंसीडर करने जा रहे हैं और उसमें हम उसको हम अल्फ़ाबेट के टर्म्स में ले रहे हैं, ठीक है। एक रिवर्सिबल रिएक्शन हम कंसीडर कर, कर रहे हैं, कंसीडर अ रिएक्शन। देखिए मान लेते हैं रिएक्शन आपका ये है A N one A N two B plus N three C, ठीक है, रिवर्सिबल रिएक्शन है। तो इसको अगर हम ऐसे लिखें और यहाँ पर लिख दें प्रोडक्ट्स, ये बस मैं केवल फॉर्मेट मेंशन कर रहा हूं ताकि आपको ये क्लियर हो जाए कि law of mass, mass, mass action जो है आपका वो रिवर्सिबल केमिकल रिएक्शंस पर कैसे अप्लाई किया जाता है। यहाँ पर एन वन, एन टू और एन थ्री आपके क्या हैं, स्टोकियोमेट्रिक कोफिशिएंट हैं, इनको हम मोलर कंसंट्रेशन पे एज पावर यूज करेंगे। तो यहाँ पर जो Law of Mass Action है वो ये कहता है कि जो आपके एक्टिव मासेस होते हैं, ठीक है, वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होते हैं किसके, मोलर कंसंट्रेशन के। तो यहाँ जो Active Mass है या फिर रेट ऑफ रिएक्शन है अकॉर्डिंग टू ये जो आपका Law of Mass Action है इसके अकॉर्डिंग अगर हम चलें तो रेट ऑफ रिएक्शन हमारा ये हो जाता है, ध्यान दीजिएगा, रेट ऑफ reaction is equal to, ठीक है, या is directly proportional to the, अभी इक्वल टू हम यहाँ पर नहीं यूज करेंगे, हम नेक्स्ट वीडियो में आपको इक्विलिब्रियम कांस्टेंट डिस्कस करेंगे। Is directly proportional to the molar concentration. देखिए यहाँ पर आपके रिएक्टेंट कौन कौन से हैं, ए है रिएक्टेंट, बी है और सी है, तीन आपके रिएक्टेंट हैं, तो तीनों के product molar concentration of B and molar concentration of C. यहाँ पर जो स्क्वायर ब्रैकेट में हमने यूज किया है, स्क्वायर ब्रैकेट में जो स्पीसीज आपकी मेंशन की हैं, इसका मतलब है molar concentration of that species. जैसे आपका ये ए लिखा है स्क्वायर ब्रैकेट में, तो इसका मतलब है मोलर कंसंट्रेशन ऑफ ए। यहाँ पर बी लिखा हुआ है स्क्वायर ब्रैकेट में, तो इसका मतलब है molar concentration of B. And यहाँ पर ये स्क्वायर ब्रैकेट में सी लिखा हुआ है, तो इसका मतलब है मोलर कंसंट्रेशन ऑफ सी। तो यहाँ पर ये चीज आपकी जो है according to LawofmassAction है। अब देखिए यहाँ पर जो आपके स्टोकियोमेट्रिक कोफिशिएंट है N one, N two, N three, इनको हम एज पावर यूज करते हैं। तो जब एज पावर यूज करते हैं तो यहाँ पर हम चाहें तो इनको लिख सकते हैं। यहाँ पर ए के साथ में एन वन था स्टोकियोमेट्रिक कोफिशिएंट, तो ए की पावर हो जाएगी एन वन, बी की पावर हो जाएगा एन टू एंड सी की पावर हो जाएगी एन थ्री। तो ये आपका जो है एक मैथमेटिकल रिलेशन बना है जो कि LawofmassAction कहा जा सकता है, इसको हम कह सकते हैं। और ये आपका जो फॉर्मेट है रिएक्शन का, इसके अकॉर्डिंग ये आपका रिलेशन बनता है। ऐसे अगर कोई दूसरा हम रिएक्शन ले लें तो उसके अकॉर्डिंग दूसरा भी बन जाएगा। तो अभी हम इस कॉन्सेप्ट का यूज हम इक्विलिब्रियम कॉन्सेप्ट को निकालने में करेंगे, नेक्स्ट वीडियो में करेंगे हम, ठीक है। तो इसको ध्यान रखिएगा कि यहाँ पर जो रिवर्सिबल केमिकल रिएक्शन है उसमें रिएक्टेंट्स की जो मोलर कंसंट्रेशन है उनके स्टोकियोमेट्रिक कोफिशिएंट उन, उनको एज पावर लिखे जाते हैं, उनको एज पावर हम मेंशन करते हैं, और उनका सबका प्रोडक्ट जो है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है रेट ऑफ रिएक्शन के, ठीक है। तो ये चीज़ आप ध्यान रखिएगा। और यहाँ पर ये चीज़ें जो हैं हम भी यहाँ पर लास्ट में मेंशन किए दे रहे हैं। यहाँ पर जो ए है स्क्वायर ब्रैकेट में जो लिखा जा रहा है इसका मतलब क्या है, कॉन्सेंट्रेशन ऑफ ए, ठीक है। और यहाँ पर जो बी लिखा गया है स्क्वायर ब्रैकेट में, इसका मतलब है concentration of reactant B, and जो सी लिखा गया है स्क्वायर ब्रैकेट में, इसका मतलब है कॉन्सेंट्रेशन ऑफ रिएक्टेंट सी, ठीक है। अभी हम Active Mass पर एक न्यूमेरिकल करेंगे, तो तब तक के लिए इसको इतना नोट कर लीजिए, क्योंकि इस पर न्यूमेरिकल्स भी आपसे पूछे जा सकते हैं।
ये आपका न्यूमेरिकल है, देख सकते हैं यहाँ पे 4 gram of hydrogen and 128 gram of hydrogen iodide are present in 2000 ml of flask. What are their active masses? तो इसमें देखिए दो आपकी स्पीसीज हैं, एक आपका डाई हाइड्रोजन है और एक आपका हाइड्रोजन आयोडाइड है। दोनों के एक्टिव मासेस आपको कैलकुलेट करने हैं। यहाँ पर आपका डेटा जो है वो सारा गिवन है, बस केवल फॉर्मूले में रख के इनको निकालना है। तो देखिए सबसे पहले हम इसमें क्या करेंगे, सबसे पहला काम है जो वॉल्यूम दिया है फ्लास्क का उसको हम लीटर में चेंज कर लें, ठीक है। तो वॉल्यूम ऑफ फ्लास्क किसमें दिया है, ये एम एल में दिया हुआ है 2000 एम एल। इसको हम क्या करेंगे, लीटर में चेंज कर लेंगे, तो ये कितना हो जाएगा, 2 लीटर। अब हम क्या करेंगे, एक्टिव मासेस को कैलकुलेट करने के लिए हमको नंबर ऑफ मोल्स पता होने चाहिए, क्योंकि जो एक्टिव मास का फॉर्मूला होता है वो number of moles upon volume in litre होता है, ठीक है। तो सबसे पहले इसके नंबर ऑफ मोल्स निकाल लेते हैं। यहाँ पर हाइड्रोजन का मास कितना है, सभी का मास निकाल लीजिए। हाइड्रोजन का मास है यहाँ पर 4 ग्राम, ठीक है। और इसका मोलर मास कितना होता है, molar mass of H2, ये हो जाएगा 2 ग्राम, ठीक है। नंबर ऑफ मोल्स कितना हो जाएगा, number of moles of dihydrogen. Number of moles क्या होता है, गिवन मास ये आपका है upon molar mass, given mass upon molar mass ये होता है नंबर ऑफ मोल्स के लिए 4 अपॉन टू, यानी कि हाइड्रोजन का कितना मोल आ गया, 2 मोल आ गया, ठीक है। ऐसे ही हम क्या करेंगे, एच आई का भी निकाल लेते हैं, या फिर चाहें तो इसका एक्टिव मास निकाल लें, क्योंकि यहाँ पर देखिए नंबर ऑफ मोल्स आपको पता है, वॉल्यूम भी पता है। तो एक्टिव मास ऑफ डाईहाइड्रोजन दोनों के एक्टिव मास में निकालने हैं। एक्टिव मास का फॉर्मूला क्या होता है, अभी मैंने प्रीवियसली आपको डिस्कस किया है, number of moles of substance upon volume in litre. तो number of moles of substance यानी कि जो आपका सब्सटेंस है वो क्या है, डाई हाइड्रोजन है। इसके नंबर ऑफ मोल्स अभी हमने कैलकुलेट किए हैं 2 मोल, तो यहाँ हो जाएगा 2 अपॉन कितना हो जाएगा वॉल्यूम इन लीटर यानी कि 2, तो ये कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा 1 मोल पर या मोल लीटर इनवर्स, ठीक है। एक तो आपका ये आंसर हो गया। दूसरा क्या है, हाइड्रोजन आयोडाइड का भी एक्टिव मास आपको कैलकुलेट करना है। देखिए वॉल्यूम तो फ्लास्क का वही रहेगा, बस केवल आपका नंबर ऑफ मोल्स चेंज हो जाएगा। तो मैं इसको उधर कैलकुलेट कर रहा हूँ या फिर इधर ही कर लेता हूँ। देखिए एक तो आपका ये आंसर हो गया। यहाँ पर जो पहले गिवन डेटा है उसको हम मेंशन कर लेते हैं, mass of हाइड्रोजन आयोडाइड कितना है ये 128 ग्राम आपका न्यूमेरिकल में गिवन है, इसको मैंने मेंशन किया। उसके बाद में मोलर मास इसका निकालेंगे। हाइड्रोजन आयोडाइड का मोलर मास कितना होता है, हाइड्रोजन का मोलर मास 1 होता है, आयोडीन का 127 होता है। तो जब इसको हम ऐड करेंगे 101 प्लस 127, तो ये कितना आएगा 128 ग्राम। अब इसको, अ, नंबर, इसका नंबर ऑफ मोल्स निकालते हैं एच आई का। तो यहाँ नंबर ऑफ मोल्स के लिए फॉर्मूला क्या होता है, number of moles of H I hydrogen iodide is equal to given mass क्या है 128 ग्राम है, मोलर मास कितना है 128 ग्राम है, कितना आया मोल, 1 मोल आया, ठीक है 1 मोल आया। अब देखिए मोल हमने निकाल लिया तो Active Mass भी निकल आएगा, क्योंकि वॉल्यूम आपको यही यूज करना है, फ्लास्क जो है आपका उतना ही बड़ा है जितना पहले हाइड्रोजन के लिए था। तो यहाँ हो जाएगा Active Mass of H I क्या होता है, number of moles of substance कितना है 1 है, अपॉन वॉल्यूम इन लीटर कितना है 2 है, तो ये आपका आ जाएगा 0.5 मोल लीटर इनवर्स। ये आपका हो गया सेकेंड आंसर। तो देखिए बहुत इजी न्यूमेरिकल था, आपको Active Mass पर न्यूमेरिकल्स भी मिल सकते हैं। तो आपको बस इसमें ये ध्यान रखना है कि जो Active Mass का फॉर्मूला है वो क्या है, ठीक है। मैं यहाँ पर मेंशन किए दे रहा हूँ, Active Mass किसी का भी हो, सबसे पहले क्या लिखते हैं, number of moles upon volume in litre, ये आपका फॉर्मूला होता है, इसको आप लर्न रखिएगा, ठीक है। बाकी नंबर ऑफ मोल्स आप निकाल लेंगे, क्योंकि आपने some basic concepts in chemistry में बहुत अच्छे से पढ़ा हुआ है कि नंबर ऑफ मोल्स या फिर मोल कॉन्सेप्ट बहुत अच्छे से आपने पढ़ा है, उसमें आपने बहुत कुछ सीखा है कि नंबर ऑफ मोल्स कैसे कैलकुलेट करते हैं, given mass upon molar mass. चलिए मैं इसको यहाँ भी मेंशन किए दे रहा हूँ ताकि आप, आपको दिक्कत ना हो। नंबर ऑफ मोल्स होता है गिवन मास, जो कि आपको न्यूमेरिकल में गिवन होता है, अपॉन जिस सब्सटेंस का आप नंबर ऑफ मोल्स निकाल रहे हैं उसका मोलर मास।
इसको जब डिवाइड करते हैं तो आपको मोलर वो मिल जाता है, नंबर ऑफ मोल्स आपको मिल जाता है। इसको क्लोज किए दे रहा हूँ। तो ये दो चीज़ें आपकी इसमें यूज़ हुई हैं, नोट कर लीजिए। इस तरह के न्यूमेरिकल्स भी आपको Active Mass पर मिल सकते हैं। और अगले वीडियो में हम इक्विलिब्रियम कांस्टेंट को कैसे डिज़ाइन करते हैं, कैसे इसका फॉर्मूला हम डिज़ाइन करते हैं किसी रिवर्सिबल केमिकल रिएक्शन से, वो हम जानेंगे, उसके एप्लीकेशंस जानेंगे, उस पर जो छोटे-छोटे शॉर्ट आंसर टाइप के क्वेश्चंस आपको पूछे जाते हैं एग्जाम्स में, उनके बारे में जानेंगे। तब तक के लिए इतना ही। नोट कर लीजिए, पढ़ते रहिए और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा और वीडियो को लाइक एंड शेयर कर दीजिए।